गुड इवनिंग स्टूडेंट, मैं आशीष सिंह एक बार फिर से examshala से, और आज हम क्लास फाइव में पढ़ने वाले हैं multiplication. कुछ स्पेशल पढ़ेंगे और हम multiplication पे इतना जोर क्यों दे रहे हैं, क्योंकि सिंप्लीफिकेशन में एडिशन और multiplication ही करना होता है, ठीक है ना। तो multiplication आपको आएगा जब हम सिंप्लीफिकेशन पढ़ाएंगे तो वहाँ पे हम शॉर्टकट यूज करेंगे, तो आपको चीज़ें पता होनी चाहिए कि कितने कितने तरीके से मल्टीप्लाई हो सकता है। जितना ज़्यादा जानोगे उतनी जल्दी आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। दस क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन के आप छः से सात, पाँच से छः मिनट में आप बड़े आराम से कर लोगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हम देखते हैं two ninety six into three ninety eight. देखो आज हम ऐसे नंबर का multiplication आप लोगों को बताने जा रहे हैं जो हंड्रेड के मल्टीपल के आसपास हो, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ के आसपास हो। क्लियर हो रहा है? तो चलिए टू नाइन्टी सिक्स का मल्टीप्लाई थ्री नाइन्टी एट में करना है। अगर आपको कहा जाए कि आप देखो क्रॉस वाला पढ़े होगे ना आप लोग, आप लोग कुछ इस तरह से पढ़े होगे, देखो फर्स्ट का फर्स्ट कर लो, इसका कर लो, ठीक है ना। ये बिल्कुल अप्लाई करो ही मत आप, ठीक है ना। इसको अप्लाई नहीं करना है, बिल्कुल बेसिक से जाओ। अगर आपको सॉल्व करना है तो बिल्कुल बेसिक से जाओ, या तो मैं जो ट्रिक्स बता रहा हूँ आप उससे सॉल्व करो, ठीक है। देखो पाँच सेकंड लगेगा, पाँच से छः सेकंड ही लगेगा, बहुत ध्यान से देखना है, ठीक है ना। बहुत सारे एग्जाम्पल हम देखने वाले हैं। टू नाइन्टी सिक्स थ्री हंड्रेड से कितना कम है, थ्री हंड्रेड से ही कंपेयर करोगे ना तो आप कहोगे फोर कम है, तो यहाँ पे आप क्या करोगे माइनस फोर लिख लोगे। थ्री नाइन्टी एट कितना कम है तो आप कहोगे टू कम है। क्लियर हुआ? अब ध्यान, ध्यान से देखना है, फोर टू जा कितना होता है, फोर टू जा होता है जीरो एट, यहाँ पे दो डिजिट आपको लिखना है, ठीक है। टू नाइन्टी सिक्स थ्री हंड्रेड से कितना कम था, फोर, तो माइनस फोर लगाया। थ्री नाइन्टी एट कितना कम है, टू, तो माइनस टू, फोर टू जा एट, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस होता है, जीरो एट आ चुका है। बहुत ध्यान से देखना है, एक स्टेप और लिखना है, यहाँ पे टू है तो यहाँ पे थ्री लिख दो, थ्री हंड्रेड के आसपास है ना तो यहाँ थ्री लिख दो, क्लियर है। और ये किसके आसपास है, थ्री नाइन्टी एट फोर हंड्रेड के आसपास है, तो यहाँ की यहाँ पे क्या लिखोगे आप, फोर लिख दोगे। क्लियर हो रहा है? देखो multiplication सॉल्व हो चुका है, बस एक स्टेप और है। अब आपको क्या करना है कि क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, थ्री का मल्टीप्लाई करना है माइनस टू में, इस फोर का मल्टीप्लाई करना है माइनस फोर में, तो माइनस सिक्स और minus sixteen, minus twenty two आ रहा है। देखो थ्री का मल्टीप्लाई आप करोगे तो कितना आ रहा है, माइनस टू में माइनस सिक्स, फोर का मल्टीप्लाई माइनस फोर में माइनस सिक्सटीन, माइनस सिक्सटीन और माइनस सिक्स कितना होता है, माइनस ट्वेंटी टू आ रहा है। हंड्रेड से माइनस करना है, हर एक स्टेप में हंड्रेड से माइनस करना है। हंड्रेड से माइनस करोगे तो आप कहोगे यहाँ पे आएगा सर सेवेंटी एट आएगा, सेवेंटी एट हो गया, ट्वेंटी टू को माइनस करते ही। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो, थ्री फोर जा कितना होता है ट्वेल्व, लेकिन ट्वेल्व ना आके एक कम हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा अलेवन। ये हो गया multiplication. ट्वेल्व क्यों नहीं लिखा गया, क्योंकि आपने हंड्रेड से ऑलरेडी माइनस किया है। तो आपने देखा कि छः से सात सेकंड लग रहा है। क्लियर होगा? चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, बहुत सारे एग्जांपल इसी तरीके से हैं। अब यहाँ पे है four ninety seven into five ninety seven, ये भी मल्टीपल के फाइव हंड्रेड के आसपास है, सिक्स हंड्रेड के आसपास है। तो चलिए ये फोर है यहाँ पे, तो फोर फोर नाइन्टी सेवन है, फाइव हंड्रेड के आसपास है, तो आप यहाँ पे फाइव लिख लो, फाइव आपने लिख लिया। यहाँ पे सिक्स हंड्रेड के आसपास है तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, सिक्स लिख दिया, ठीक है। ये कहोगे सर माइनस थ्री कम है और ये कितना कम है, माइनस थ्री कम है, लिख दो माइनस थ्री कम है तो, और यहाँ पे आ जाएगा जीरो नाइन आ जाएगा। क्लियर हुआ? थ्री थ्री का कितना होता है नाइन, दो डिजिट लिखना है यहाँ पे बस। देखो एक स्टेप और है, फाइव का मल्टीप्लाई माइनस थ्री में करो, सिक्स का मल्टीप्लाई माइनस थ्री में करो, Minus fifteen minus eighteen, minus thirty three आ रहा है दोनों को जोड़ने पर। माइनस थर्टी थ्री को हंड्रेड से माइनस करोगे तो आप कहोगे सर सिक्सटी सेवन आने वाला है। सिक्सटी सेवन आपने यहाँ पे लिख दिया। फाइव सिक्स जा कितना होता है थर्टी, एक कम कर दो और एक कितना हो गया ट्वेंटी नाइन। एक लिए multiplication हो गया, टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं हम। Six eighty nine into two ninety four, बहुत ध्यान से देखना है इसको भी। यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे कहोगे सर माइनस अलेवन आएगा और यहाँ पे क्या कहोगे आप माइनस सिक्स आएगा। अब देखो अलेवन का मल्टीप्लाई क्या करना है, सिक्स में करोगे तो कितना आएगा सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। सिक्सटी सिक्स मैंने लिख दिया। यहाँ पे सिक्स एटी नाइन है, सिक्स है तो यहाँ पे क्या लिखोगे सेवन लिख दो, ठीक है ना। यहाँ पे क्या लिख दोगे सेवन लिख दो। यहाँ पे क्या मैंने लिख दिया सेवन, और यहाँ पे क्या लिखोगे टू है तो यहाँ पे क्या लिखोगे थ्री, क्योंकि two ninety four three hundred के आसपास है तो मैंने लिख दिया। सेवन का मल्टीप्लाई माइनस सिक्स में, थ्री का मल्टीप्लाई माइनस इलेवन में, माइनस फोर्टी टू और minus thirty three minus seventy five, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा माइनस सेवेंटी फाइव, हंड्रेड से माइनस करोगे तो क्या आएगा ट्वेंटी फाइव, ये मैंने लिख दिया यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। और यहाँ पे सेवन थ्री जा कितना होगा ट्वेंटी वन, एक कम हमेशा लिखना है, और ये क्या आ गया ट्वेंटी आ गया। क्लियर हो रहा होगा, ठीक है ना। चलिए आगे का एग्जाम्पल देखते हैं हम। Five ninety seven into six ninety seven, देखो क्या करने वाले हैं हम। यहाँ पे सीधे आप कहोगे सर माइनस थ्री, थ्री कम है तो माइनस थ्री, फोर कम है तो यहाँ पे क्या लिखा आपने माइनस फोर, यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, फोर थ्री जा कितना हो जाएगा ट्वेल्व हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व हुआ, फाइव है तो यहाँ पे क्या लिखोगे सिक्स, फाइव है तो यहाँ पे क्या लिख दिया आपने सिक्स लिख दिया, फिर से लिख दे रहा है सिक्स को, यहाँ पे सिक्स लिख दिया, और यहाँ पे सेवन है तो यहाँ पे आपने क्या लिख दिया एट। अब मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स फोर जा कितना होता है ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा twenty four, twenty four twenty four forty eight, और हंड्रेड से माइनस करोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा फिफ्टी टू, और सिक्स एट जा कितना होता है फोर्टी एट, और यहाँ पे क्या लिखोगे फोर्टी सेवन। ये हो गया multiply four seven five two one two, समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके पास है eight ninety eight into seven ninety two, तो आप यहाँ पे सीधे सीधे कहोगे सर यहाँ पे टू कम है तो माइनस टू, यहाँ पे माइनस एट कम है तो माइनस एट, और यहाँ पे लिखोगे एट टू जा कितना होता है, एट टू जा होता है सिक्सटीन। अब ये एट नाइन्टी एट है तो नाइन हंड्रेड के आसपास है तो नाइन लिखो, seven ninety two eight hundred के आसपास है तो एट लिखो। एक स्टेप और यहाँ पे minus seventy two minus sixty minus eighty eight, hundred से माइनस करोगे, एट्टी एट को हंड्रेड से माइनस करो तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका ट्वेल्व आ गया। नाइन एट जा कितना होता है सेवेंटी टू, और लिखोगे क्या आप यहाँ पे सेवेंटी वन। ये हो गया multiplication.
आगे देखते हैं, nine nine two into three ninety nine है, तो ध्यान से देखना है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे क्या करना है, नाइन नाइन टू है तो अब ध्यान से देखो यहाँ पे क्या लिखोगे, माइनस एट, और यहाँ पे क्या लिखोगे, माइनस वन। मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे आएगा जीरो एट, एट वन जा कितना होता है, जीरो एट। देखो नाइन है तो यहाँ पे क्या लिखोगे, टेन लिखोगे, कोई दिक्कत नहीं, टेन लिख दो। आपको सर्कल करने की जरूरत नहीं है कि आप एग्जाम में सर्कल ही कर रहे हो, ठीक है ना। टेन हो गया यहाँ पे। थ्री नाइन्टी नाइन है तो यहाँ पे क्या लिखोगे, फोर हंड्रेड के आसपास है तो क्या लिखोगे, फोर। चलो यहाँ पे देखो टेन वन जा टेन, एट फोर जा thirty two, forty two, hundred से माइनस करो, हंड्रेड से माइनस करो, टेन वन जा टेन, तो फोर्टी टू को माइनस करोगे तो आ जाएगा फिफ्टी एट आ जाएगा। और टेन फोर जा कितना होता है, फोर्टी, एक कम कर दो, हमेशा एक कम हो रहा है, क्यों कम हो रहा है, क्योंकि आप हंड्रेड से माइनस कर रहे हो। Three nine five eight zero eight हो गया आपका आंसर, बहुत ही आसान है। Eight ninety two into seven ninety one का मल्टीप्लाई करना है। देखो पाँच सेकंड से ज़्यादा नहीं लगना चाहिए, आपको समझाने में टाइम लग रहा है, बाकी जब आप प्रैक्टिस करोगे सौ पचास क्वेश्चन डेली बनाओ आप इस पर, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे कितना कम है, एट माइनस एट लिखो, कितना कम है, नाइन, तो माइनस नाइन। यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, सेवेंटी टू, सेवेंटी टू लिखा, एट है तो क्या लिखोगे, नाइन, सेवन है तो क्या लिखोगे, एट। चलो देखो यहाँ पे, यहाँ पे कितना आ रहा है। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखने की जरूरत है। यहाँ पे मल्टीप्लाई करने पे आ रहा है माइनस एट्टी वन आ रहा है और माइनस सिक्सटी फोर आ रहा है। तो एट्टी वन और सिक्सटी फोर जब जोड़ोगे तो वन फोर्टी फाइव आ रहा है, माइनस का वन फोर्टी फाइव आ रहा है। तो हंड्रेड से ना माइनस करके टू हंड्रेड से माइनस करेंगे तो वन फोर्टी फाइव को आप माइनस करोगे टू हंड्रेड से तो यहाँ पे आएगा फिफ्टी फाइव। समझ में आ रहा है, यहाँ पे क्या आ जाएगा फिफ्टी फाइव। अब यहाँ पे नाइन एट जा कितना होगा सेवेंटी टू। अब सेवेंटी टू ना होके सेवेंटी हो जाएगा, क्यों, क्योंकि आपने बीच के स्टेप को टू हंड्रेड से माइनस किया है तो नाइन एट जा सेवेंटी टू होगा। अब यहाँ पे टू कम हो जाएगा तो कितना आ जाएगा सेवेंटी। क्लियर हुआ। आगे देखते हैं क्या लिखा है। अब यहाँ पे हम बेस से ज़्यादा, अभी तक हम क्या कर रहे थे कि हंड्रेड के मल्टीपल के हंड्रेड के मल्टीपल से कम थे नंबर्स हमारे, अब हमारे नंबर्स जो हैं हंड्रेड के मल्टीपल से ज़्यादा हैं। अब हम क्या करने वाले हैं, ये बहुत ईजी है। अब देखो इसको हम उससे भी कर सकते हो, फोर लिखो या प्लस सिक्स लिखो, इसको डायरेक्ट करो। आप बीच में जीरो जीरो है ना तो डायरेक्ट करो। चलो पहले एक स्टेप वही वाला मेथड बता दे रहे हैं आपको कि आपको क्या करना है। यहाँ पे कहोगे कि यहाँ पर हम लिखेंगे प्लस फोर और यहाँ भी हम लिखेंगे प्लस सिक्स, सिक्स फोर जा कितना होता है ट्वेंटी फोर लिख दिया। अब यहाँ पे आप कहोगे थ्री हंड्रेड के आसपास है तो थ्री लिखो और फोर हंड्रेड के आसपास है तो फोर लिखो। अब मल्टीप्लाई आप करोगे, यहाँ मल्टीप्लाई कर रहे हो ना, यहाँ पे कितना हुआ एटीन और सिक्सटीन, यहाँ पे ऐड हो जाएगा, दोनों प्लस के हैं ना, एटीन और सिक्सटीन थर्टी फोर, और फोर थ्री जा कितना हो जाएगा ट्वेल्व। यहाँ कम नहीं होगा, क्यों, क्योंकि माइनस हंड्रेड से नहीं हो रहा है। ये हो गया आपका रिजल्ट। लेकिन मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप ऐसे क्वेश्चन में जब बेस से ज़्यादा हों तो ये रूल तो फॉलो ठीक है, इसका शॉर्टकट यूज करो ना। देखो क्या, आप सीधा सीधा फोर का मल्टीप्लाई सिक्स में कर दो, फोर सिक्स जा कितना होगा, तो आप कहोगे ट्वेंटी फोर होगा। फोर सिक्स जा कितना होगा, ट्वेंटी फोर। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, दो डिजिट हमेशा ध्यान रखना है, दो डिजिट लिखना है। सिक्स थ्री जा कितना होगा, एटीन, फोर फोर जा कितना होगा, सिक्सटीन, ऐड कर दो, एटीन और सिक्सटीन कितना होगा, तो आप कहोगे थर्टी फोर होगा। और यहाँ पे फोर थ्री जा कितना हो जाएगा, फोर थ्री जा हो जाएगा ट्वेल्व। ये हो गया आपका multiplication. अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, फाइव जीरो टू का मल्टीप्लाई थ्री जीरो फोर में करना है। देखो डायरेक्ट ही कर रहे हैं, टू का मल्टीप्लाई फोर में करो तो आप कहोगे कि यहाँ पे आएगा जीरो एट आएगा, आ गया। फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू थ्री जा सिक्स, ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे लिख दो डायरेक्ट, दो डिजिट यहाँ लिखना है। फाइव थ्री जा कितना हो गया, फिफ्टीन, ये तो सीधे सीधे हो जा रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं एग्जाम्पल, टू वन टू का मल्टीप्लाई करना है थ्री जीरो एट में, इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ट्वेल्व है, ट्वेल्व का मल्टीप्लाई एट में करना है, जीरो एट का मतलब एटी हुआ ना, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा नाइन्टी सिक्स, डायरेक्ट लिखो नाइन्टी सिक्स। अब टू का मल्टीप्लाई एट में सिक्सटीन और ट्वेल्व का मल्टीप्लाई थ्री में थर्टी सिक्स और सिक्सटीन होता है फिफ्टी टू। कैलकुलेशन तो आप लोगों को अच्छी हो ही गई होगी। टू थ्री जा कितना होगा, सिक्स हो जाएगा, समझ में आ रहा है, हो गया six five two nine six. आगे का एग्जाम्पल देखते हैं, थ्री वन थ्री का मल्टीप्लाई कितना है टू वन वन में, इसको देख लेते हैं। देखो अगर आपके बस की बात है थर्टीन का मल्टीप्लाई अलेवन में करना तो ये रूल अप्लाई करो, नहीं तो पता लगा आप थर्टीन का मल्टीप्लाई अलेवन में अलग से कर रहे हो, ठीक है। अगर कर पा रहे हो तो ठीक है। देखो थर्टीन का मल्टीप्लाई अलेवन में करना है तो थर्टीन वन जा वन थर्टी, थर्टीन वन जा थर्टीन होता है, लेकिन यहाँ पे टेंस प्लेस है तो क्या लिखोगे, one thirty plus thirteen, one forty three आ रहा है मल्टीप्लाई करने पे इनका, तो यहाँ पे आपको लिखना है फोर्टी थ्री। यहाँ पे क्या लिखोगे, फोर्टी थ्री आप लिखोगे और कैरी आपकी वन हो जाएगी। बस वही वाला स्टेप आपको अप्लाई करना है। अलेवन का मल्टीप्लाई थ्री में, थर्टीन का मल्टीप्लाई टू में, अलेवन थ्री जा होता है थर्टी थ्री और थर्टीन टू जा होता है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स और थर्टी थ्री होता है फिफ्टी नाइन, एक कैरी और यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री टू जा क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। आपने देखा, आपने मल्टीप्लाई आराम से कर लिया। थर्टीन का मल्टीप्लाई इलेवन में किया गया, वन फोर्टी थ्री आया, वन कैरी हुआ, फोर्टी थ्री यहाँ पे लिखा गया, उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया गया। क्लियर हुआ, समझ में आ रहा होगा। अब देखो फोर जीरो एट का मल्टीप्लाई करना है नाइन वन सिक्स में, तो हम कैसे करेंगे मल्टीप्लाई, तो आप कहोगे कि यहाँ पे सिक्सटीन है और यहाँ पे क्या है एट। अब देखो जीरो एट का मतलब एट ही ले रहा है, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या करोगे, एट का मल्टीप्लाई आप सिक्सटीन में कर लो तो कितना आ जाएगा, टेबल तो आ ही रहा होगा ना, सिक्सटीन एट जा कितना होता है वन ट्वेंटी एट। तो वन ट्वेंटी एट का आप क्या लिखोगे, दो ही दो ही डिजिट आपको लिखनी होती, एक क्या हो गया कैरी। अब सिक्सटीन का मल्टीप्लाई फोर में कर लो, सिक्सटीन फोर जा कितना होता है सिक्सटी फोर, नाइन का मल्टीप्लाई एट में सेवेंटी टू और सिक्सटी फोर वन थर्टी सिक्स और एक कैरी वन थर्टी सेवन, तो आप लिखोगे क्या थर्टी सेवन, एक कैरी, दो ही डिजिट लिखनी है। अब यहाँ पे थर्टी सिक्स और यहाँ पे कितना हो जाएगा थर्टी सेवन।
समझ में आया? फिर से देख लो, एट का मल्टीप्लाई सिक्सटीन में किया गया तो कितना आ गया, वन ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट लिखा गया, एक कैरी हो गई। क्लियर हुआ, एक कैरी हुआ। उसके बाद फिर क्या किया गया, क्रॉस मल्टीप्लाई, सिक्सटीन का मल्टीप्लाई फोर में सिक्सटी फोर, नाइन एट जा सेवेंटी टू, वन थर्टी सिक्स, एक कैरी one thirty seven, thirty seven लिखा गया। समझ में आ रहा होगा। अब उसके बाद फिर क्या गया, नाइन फोर जा सिक्स, थर्टी सिक्स और एक कैरी थर्टी सेवन। क्लियर हुआ, चलो समझ में आ गया होगा। अब देखो two zero one three zero one है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, पता लगा आप कंफ्यूज हो गए। वन का मल्टीप्लाई वन में करोगे तो क्या आएगा, जीरो वन आएगा, ठीक है ना। वन का मल्टी जीरो वन है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, वन का मल्टीप्लाई वन में वन आएगा, दो डिजिट लिखना होता है, जीरो वन लगा दिया। अब टू वन जा टू, थ्री वन जा थ्री, कितना हो गया फाइव। तो आपको फाइव लिखना है, लेकिन ध्यान देना है जीरो फाइव जरूर लिखिएगा, ठीक है, दो डिजिट। और टू थ्री जा कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। समझ में आ गया होगा। Multiplication बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे कि आपके दिमाग में आ रहा है कि हम एक्सपेरिमेंट करें, फोर डिजिट में होता है कि नहीं होता है। अब जैसे ये नंबर आ गया, आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, बेसिक से ही जाना पड़ेगा आपको, ठीक है ना। फोर डिजिट का ट्रिक है, फर्स्ट का फर्स्ट क्रॉस Multiplication, उससे टाइम लग जाता है, तो आप बेसिक से भी जा सकते हो, बेसिक से जाओगे थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब देखो ये ट्रिक इसमें एप्लीकेबल हो रही कि नहीं हो रही, बहुत ध्यान से देखिए क्या करना है। तो यहाँ पे तो आप माइनस फोर लिख ही लोगे और माइनस टू तो लिख ही लोगे। फोर टू जा कितना होता है, तो आप कहोगे जीरो एट होता है, ठीक है ना। फोर टू जा कितना होता है, जीरो एट, यहाँ पे पॉइंट नहीं है इसलिए हटा रहे हैं इसको। फोर टू जा कितना है, जीरो एट हो गया। अब देखो यहाँ पे अलेवन है, दो डिजिट के बाद हम देखते हैं यहाँ पे अलेवन है, तो यहाँ पे आप कहोगे सर हम ट्वेल्व लिखेंगे, क्योंकि देखो one one nine six twelve hundred के आसपास है, तो हम ट्वेल्व ट्वेल्व ही लिखेंगे। और ये किसके आसपास है, थर्टीन हंड्रेड के, तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, थर्टीन लिखोगे। क्लियर हुआ, बस वही स्टेप, ठीक है। क्या करना है, ट्वेल्व का मल्टीप्लाई टू में और थर्टीन का मल्टीप्लाई फोर में। देखो थर्टीन फोर जा होता है फिफ्टी टू, ट्वेल्व टू जा होता है ट्वेंटी फोर, सेवेंटी सिक्स हो गया, माइनस सेवेंटी सिक्स, यहाँ पे माइनस लगा है, दोनों को जोड़ने पर माइनस सेवेंटी सिक्स आ रहा है, उसको हंड्रेड से माइनस कर लो तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी फोर। देखो कितना आसान है। फिर वही स्टेप, ट्वेल्व का मल्टीप्लाई थर्टीन में, थर्टीन वन जा थर्टीन मतलब वन थर्टी और ट्वेंटी सिक्स, वन फिफ्टी सिक्स, और एक कम कर दीजिए, तो 156 को एक कम करोगे तो कितना आ जाएगा, 155। तो आपने फोर डिजिट का मल्टीप्लाई इजीली कर लिया। फिर से देखते हैं कितना कम था, फोर, कितना कम था, टू, फोर टू जा एट, जीरो एट लिखा, अलेवन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स था, ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास था, तो यहाँ पे मैंने ट्वेल्व लिखा, थर्टीन हंड्रेड के आसपास यहाँ थर्टीन लिखा, वही क्रॉस Multiplication. देखो ये स्टेप, ये मेथड आप लगाओ कहाँ पे, जहाँ पे मल्टीपल के आसपास नंबर आपको दिखे, एग्जाम में दिखते हैं, ठीक है। अगर आपकी प्रैक्टिस रहेगी तो आपको देखते ही क्वेश्चन पता चल जाएगा कि हमें करना क्या है। तो अब मैंने क्या किया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो 24 और 52 आया, 76 आया, 100 से माइनस किया 24 आ गया, 12 का मल्टीप्लाई 13 में किया 155 आया, 156 आया, एक हंड्रेड से माइनस किए थे तो एक मैंने कम कर दिया, जैसे पिछले क्वेश्चन में हम कम कर रहे थे। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं इस पर। ट्वेल्व नाइन्टी नाइन का मल्टीप्लाई करना है थर्टीन हंड्रेड नाइन्टी एट में, तो क्या करना है, देखो कितना आसान है, माइनस वन और यहाँ पे कितना है माइनस टू, मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो टू आने वाला है, जीरो टू आ गया। यहाँ पे ट्वेल्व है तो यहाँ पे कितना आएगा, आप कहोगे थर्टीन आएगा, थर्टीन हंड्रेड के आसपास है। ये किसके आसपास है, यह फोर्टीन हंड्रेड के आसपास है। क्लियर हुआ? एक स्टेप देखो, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, फोर्टीन वन जा फोर्टीन, ट्वेंटी सिक्स और फोर्टीन कितना होता है फोर्टी, हंड्रेड से माइनस करोगे कितना आएगा सिक्सटी, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स और फोर्टीन वन जा फोर्टीन, फोर्टी हंड्रेड से माइनस किया सिक्सटी आ गया। क्लियर हुआ? बस मल्टीप्लाई कर दो। देखो थर्टीन का मल्टीप्लाई फोर्टीन तो कर ही सकते हो, ठीक है ना। फोर्टीन वन जा कितना होगा, टेंस प्लेस से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ चालीस होगा, और फोर्टी टू ऐड कर दो, वन एटी टू, एक माइनस कर दो, वन एटी वन हो गया। हम करें दस सेकंड लग रहा है, फिर भी तो टाइम आपका बच रहा है। बेसिक से जाओ तो पच्चीस से तीस सेकंड आपका लगना ही लगना है। क्लियर हुआ? और सही हुआ इसकी पूरी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो देखो multiplication क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों multiplication आपको बताया जा रहा है, क्योंकि जब हम सिंप्लीफिकेशन पढ़ाएंगे तो उसमें चार पांच ट्रिक हम बिल्कुल यूज करेंगे। तो क्या क्लास हमारी multiplication की और होने वाली है। आपको क्या करना है, वीडियो देखो, आप बता रहे हैं ना, आप पचास क्वेश्चन बनाओ बैठ के, ठीक है ना। लॉकडाउन चल रहा है, छुट्टियां चल रही हैं, कोई काम नहीं है, कम से कम अपना आप कैलकुलेशन बहुत अच्छा कर लो हमेशा के लिए। Okay, thank you so much.